तो नमश्कार स्वागत है आप सभी का और एक टॉपिक जो कि लेग्रेंजियन मेकनिक्स से ही रिलेटेड है तो वो टॉपिक क्या है कि तो जैसा कि आप सभी को पता है कि लेग्रेंजियन मेकनिक्स हमने बहुत अच्छे तरीक से पढ़ लेया वाट इस लेग्रेंजियन तो लेग्रेंजियन किस-किस जनलेश्ट कॉडिनेट पर डिपेंड करता है जैसे कि पोजिशन कॉडिनेट वेलोसिटी कॉडिनेट और लेग्रेंजियन एक्विशन तो यहां पर हमें क्या करना है कि सिंपल पेंडूलम का जो मोशन एक्विशन वो लेग्रेंजियन एक्विशन से डिराइफ करना है ठीक है तो जैसा कि एक सिंपल पेंडूलम का केस है ठीक है जिसमें क्या है कि ठीटा जो है वो एंगुलर डिस यह C A अगर C A length L है तो यहाँ पर C O जो length होगा वो भी यहाँ पर L होगा कि यह movement ऐसा करें यहां से आ रहा है फिर यहां से ओपर आ रहा है फिर यहां से इस तरह से जा रहा है ठीक और यह हमने एक जाहाँ ए और बी के भीज में एक लाइन रो कर दिया परपंडूर लाइन ठीक है अब देखें हम थोड़ा लिख सकते हैं इस टाइप से कि लैट ठीटा भी दा ठीटा भी दा एंगुलर डिस्प्लेस्मेंट ओके भी दा एंगुलर डिस्प्लेस्मेंट गिता विता उन्गर डिस्प्लेस्मेंट यद्टर इल विद एंगु दाफ्लेस्मेंट एंगुल्म् को से कि लैटिटेंट एंग rope ग Pal m be the mass of the ball अब आप देखे अगर मैं थोड़ा मतलब previous classes में जाओ और मतलब recapitulate करूँ तो यह जो s है यह क्या है displacement distance की यही distance है move कर रहा है तो अब यह s क्या है अगर इस figure को हम consider करते है यह एक आर्क है ठीक है तो हमको पता है कि angle is equal to arc upon radius यह एक formula बहुत बच्पन से हमको पता है तो यहाँ पर जो radius जो है अगर हमें इस circle की अगर इसको मैं circle मालने तो radius मेरा क्या है यह L radius है तो angle मेरा क्या है theta तो theta is equal to arc is what s by radius is what L ठीक है तो s क्या है मेरा displacement भी है तो s का value मेरा क्या जाएगा L theta ओके अब देखिए क्योंकि मुझे lagrangian equation यूज करके simple pendulum का motion of equation derive करना है तो मुझे lagrangian equation पता होना चाहिए तो हम लोगों ने lagrangian equation को derive भी कर जाए अगर आपने वो video देखा नहीं हो तो आप देख सकते जाके फिर भी मैं यहां lagrangian equation एक बहर लेक लेता हूँ वो क्या होता है d upon dt of dell l upon dell qk dot that is velocity coordinate okay minus dell l by dell qk is equal to 0 तो यह जो है lagrangian equation है इस equation में हमारे पास सबसे complicated term क्या है l हमको lagrangian सबसे पहले l निकालना पड़ेगा तो what is l l is t minus v जो हमको पता है तो t क्या है kinetic energy v is what potential energy t to kinetic energy v is what potential energy अब आप देखिए मुझे suppose अभी t निकालना है kinetic energy निकालना है तो kinetic energy in general हमको पता होता है half of mv square where v is what this v is velocity and this v is potential energy don't get confused okay now t is what half of mv square now what we have to do we have to find this velocity so how we have to how we will calculate the velocity because there is displacement okay we have calculated the displacement so we know that we know that velocity is equal to rate of change of displacement with time isn't it so if velocity is ds upon dt then what we will do what is the velocity velocity equal to d and what is the displacement it is l theta upon dt okay and l is constant so it will come out from the differentiation so l d theta by dt okay or d theta by dt को मैं क्या लिख सकता हो l theta dot d theta upon dt को मैं क्या लिख सकता हो theta dot तो तो जो वेलोसिटी मेरा आ गया है वो l theta dot तो यहां से अब मैं इसको put कर देता हूं तो it is half of mv v के जगे पर मैं क्या करूंगा l theta dot और यह जो वेलो आ जाएगा यह क्या जाएगा यह क्या जाएगा m l square theta dot square ठीक है तो अब मेरा जो काम हो गया आधा काम मेरा हो गया मैंने t निकाल गया अब मुझे क्या निकालना है v what is v it is potential energy do you know that v is in general mg h सबको बता होता है तो अब height निकालने की बात है अब height यह कौन सी height है यह जो extended ob वाली height है ob ob जो height है वो निकालने के लिए मुझे क्या करना बढ़ गया किल्टो mg ob को मैं क्या लिख सकता हूं oc minus cb मैं लिख सकता हूं oc minus cb क्योंकि यह जो height है mg ob ओके तो oc minus cb अब देखिए oc is what oc is what it is l oc जो मेरा वो l है तो यह तो mg यहां पर आ जाए और cb क्या है अगर मैं इस triangle को consider करूँ तो यह right angle triangle यहां पर इसका right angle एक बनता है ठीक है और यह theta है तो यह perpendicular हो जाएगा और यह मेरा क्या हो जाएगा base to base by hypotenuse equal to cos theta तो मेरा क्या हो जाएगा base equal to hypotenuse cos theta तो यह क्या हो जाएगा l cos theta तो मेरा पास जो value आ रहा है वी का हो क्या आ जा रहा है mg mg l अगर मैं common ले लेता हूं तो तो it is one minus cos theta तो अब मेरे पास kinetic energy आ गया मेरे पास potential energy आ गया तो मेरे सिदा इसे l लेकाल सकता हूं so l is what t minus v we know that then what is t it is we have calculated half of ml square theta dot square minus what is that v it is mg l mg l one minus cos theta ओके it is mg l one minus cos theta ओके तो अब हमको क्या करना है इस l को यह जो l लिख ला है इसको इस equation में put कर देना है और equation of motion of pendulum direct कर देना है ठीक है तो अब जो हमारे पास l का जो value आया है वो इस type का है half ml square theta dot minus mg l one minus cos theta तो अब मुझे क्या करना है इसको lagrangian equation पोट करना है तो ध्यान रखेगा एक चीज़ lagrangian equation मेरा क्या है d upon dt of dell l upon dell qk dot minus dell l by dell qk is equal to 0 अब देखिए यहाँ पर qk dot qk क्या है मेरा generalized coordinate है ठीक तो यहाँ पर मेरा कौन सा coordinate generalized है वो है क्या theta isn't it so मेरा theta जो है वो generalized coordinate है तो मैं dell l upon dell qk dot को मैं क्या लिख सेता हूँ मैं इसका लिख सेता हूँ dell l upon dell theta dot ठीक है तो इसको अगर मैं अब इस equation को मैं अगर theta dot के respect में partial derivative करता हूँ तो यह क्या जाएगा dell upon dell theta dot of complete this equation तो इस equation में देखिए सिव इसी term पे मेरा क्या है theta dot बाकि इस term में मेरा theta dot कहीं है नहीं तो वह partial differentiation बहां निकल जाएगा तो मैं इसी term को मैं differentiate करूंगा तो इस term को मैं differentiate करता हूँ तो मेरे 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 पास क्या रहा है half of ml square theta dot square minus mgl one minus cos theta okay अब differentiate अगर मैं करता हूँ तो क्या half ml square तो constant बहां निकल जाएगा तो dell upon dell theta dot का value क्या है 2 theta dot तो इसका value आ रहा है ml square theta dot means dell upon dell theta dot is ml square theta dot okay अगर मैं यह coordinate देखू dell upon dell q के तो उसका value हो जाएगा वो क्या आ जाएगा l upon dell theta अब इसी same equation को मैं अगर theta के respect में differentiate करता हूँ तो वो क्या रहा है वो आ रहा है मेरा इस term में इस term का तो zero हो जाएगा कि कि इसमें कोई कहीं पर theta dot sorry theta है नहीं इसको differentiate करना है तो यह mg l minus mgl cost a that is minus mgl sin theta okay so इसका जो value आजाएगा वो आजाएगा minus mgl sin thier अब मुझे इस equation में इसको में माल लेता हूँ एक इसको में माल लेता हूँ एसको में माल लेता हूँ ए 1 अब अब A B को मुझे equation number two में put करना है तो मैं put कर देता हूँ D upon D by dot of dell l upon dell theta dot is ml square theta dot minus and that is again minus यह formula वाला और यहाँ पर एक है minus mgl cos theta तो यह हो जाएगा plus mgl sin theta is equal to 0. अब यहाँ पर देगे इस term को differentiate करना पड़ेगा तो ml square हमारा constant होता है और मैं अगर theta dot को t के respect में differentiate करो तो यह क्या हो जाएगा theta double dot plus mgl sin theta equal to 0 अब मैं कह सकता हूँ कि अगर मान लेता हूँ मैं कि theta बहुत small है ठीक है तो sin theta is approximately equal to theta तो इस sin theta को मैं theta लिख सकता हूँ तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ ml square theta double dot plus mgl theta equal to 0 okay अब देखिए इन यहां से इन दोनों से ml जो है वो constant है ठीक है मतलब common है तो उसको मैं उस side में बेज देता हूँ तो मेरे पास यहां क्या बचता है sorry l theta double dot l theta double dot plus यहां से ml मैंने उस right hand side में transfer के दे मेरे पास क्या बचता है g theta is equal to 0 ठीक है और यहां से अगर मैं थोड़ा बहुत और लिख लू theta double dot plus g by l theta is equal to 0 ठीक है तो यह जो equation है यह क्या है this equation is what equation of simple pendulum okay equation of simple pendulum तो यहां पर जो यह मेरा sorry मेरा जो अगर मुझे time period निकालना है तो time period equal to kya होता है t equal to 2 pi under root l by g ठीक है तो यह देखिए time period में मेरा correct आ रहा है ठीक है तो theta double dot plus g by l theta equal to 0 ठीक है तो यह जो equation है यह equation of simple pendulum using lagrangian ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही आगे हम compound pendulum के भी देखेंगे और etude machine बगारा जो कुछ भी है using lagrangian साहा कुछ drive परेंगे ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही thank you ड्योओ स्क्ष्णडडरे में बस बस्क्तुड थेखे टौजय के टिस धो भी है यह तो यह तो मित्स रड़ोग अनाला कि अर्म जलागे